कश्मीर में चलाई कलान 2014-15 बरबारी के बगेर बरबारी नहोने की वज़े से आने वाले मिहिनों में खुशिक साली का खत्रा है मैं मीर यासीन और यह मेरी कम्मूनिटी जनाब चलाई कलान गसा अकू दसम बर शुरू जनिलख चलाई का क्यों ज सहले बाद महा खिखे जाहले असे बबूट लिट होजे अस तो सिर्फ प्राइब कर वोग्मी तूहुझ अज इन प्वे ले रए मरका भूच प्राइब झाल तो सिर्फ पर प्रेश्टाब में फिस्टार्पट बिहा में अश्युन अजबाता। की जाल जाल जाम अजुन जाल जाएब है। जलाइकलान ऐसा सीजन है जहां कश्मिर में बहुत बरबारी होती है यही बरब जम जाती है और यही हमारे लिए जखायर बनते हैं पानी का जो हम समर्स में इस्तिमाल करते हैं पीने के लिए और यहां के आपाशी के लिए मुजिर असरात हमें देखने को मिलते हैं जैसे हमारे बागों पर जो एगरिकल्चर सेक्टर है इस पर जो इसके असरा देखने को मिलते हैं तो जो इसा है कि आप जो खुशक मौसम चल रहा है इसमें बहुत सी बीमारिया है जैसे खासकर बचों में में बचों में रोनुमा होती है तकरीबन तीन चार फुट होती थी वरफ और राज का टेपरेशन मैक्जिमम पांच छे मैंडस रहता था लेकिन आज हम देख रहे हैं कि जैसे मारिश की दूप हो रही है बरफ का कोई नाम निशान नहीं है जैसा है कि हमने देखा सेप्टिमबर 2014 में जो फ्लर्ड्स आ गए कश्मीर में वो भी गलोबल वर्मिंग का सबब है अगर ऐसे ही दरक्तों की कटाई जारी रहेगी ऐसे ही इंडस्टियल ग्रोथ किसी रोकेट होके बगेर चले चलेगी तो आने वाले जो टाइम में वो बह जाता हूं कि यहां के जो सिटीजन हैं कॉंशिस हो जाए ज्यादा से ज्यादा पेड़ पोदे उगाए जंगलों की कटाई ना करें सस्टेनेबल डैलोप्मेट पर द्यान दे ताकि हम फिर से अपनी खुशाल जिन्दगी जी पाए जैसा कि हम जी रहे थे मैं मीर्या सीन ज जाए बार मुलसे इंदान हर जिए